अखिल भारतिये महिला कॉंग्रेस की राश्टिये मासचेव चित्रा सरवारा ने एक प्रेस वारता की और प्रेस वारता में बोलते हुए उन्होंने कहा कि सबका साथ और सबका विकास का दावा करने वाली भाजपा सरकार ने आज हर जुरूरत की चीजों को मनमाने दाम सरकार में जो पानी एक रुपे का एक हजार लीटर आता था भाजपा की सरकार आते ही उसका रेट छे से आठ रुपे का एक हजार लीटर कर दिया गया है जबकि सरकार को मालुम है कि हर गरीब से लेकर अमीर परिवार को रोजाना एक हजार लीटर पानी की जुरूरत होती ह यह जो दस गुना बड़े हुए रेट के साथ पानी के बिल आये हैं और जिस घर में एक रुपया प्रती किलो लीटर का बिल आता था आज वहाँ पे उसी घर के अंदर दस रुपया प्रती किलो लीटर के साथ से बिलाया है और इसमें सरकार की जो नोटिफिकेशन हमने वो निकाली हमने वो चेक करी उसमें उन्होंने जो बॉटम लाइन स्लैप्स थी पहले सरकार आपको 50 किलो लीटर यानि की 5-50,000 लीटर मही सरकार ने यह माना था कि आंग घर जो है 50 टैंकी पानी तो महीने में इस्तमाल करता ही करता है भाजपर सरकार में जो अब यह नोटिफिकेशन नया निकाला गया है इसके अंदर उन्होंने कहा है कि 10 किलो लीटर जो है 10 टैंकी तक तो आप लोगे 2 रुपय पे अगर आपने 10 से 20 टैंकियां कर ली है तो उसका रेट और बढ़ गया है 20 से 30 करिया तो और बढ़ गया है 30 से उपर अगर यह आपकी पूरी बिलिंग जा रही है तो आपको 10 रुपया प्रंदी किलो लीटर पढ़ेगा तो आपको गंदा पानी पीने की शिकायत आ रही है लोग गंदे पानी के सैंपल से लेके खूंड़ है चितरा सरवारा ने इस दोरान मकान बनाने के लिए पानी और सेवरेज का कलेक्शन लेने के लिए बड़े हुए रेटों पर भी हला बोला और सरकार की जमकर निंदा की अब बात आती है पैसा परस्ती के बाद मौका परस्ती भाजपर सरकार ने ये नोट पिकिश्ट पिछले साल लागों रहते हैं छे वहीने का बिल जन्ता को आता है ये बिल दिसंपर तक का परवरी तक मार्श तक लोगों के पास आ जाना चलिए चुनाओं को देखते हुए भाजपर सरकार ने की बिलोगों को बोड़ किया लोगों से रोखे रखा तक और चुनाओं को ने के बाद आप माई में जाकर के मुश्ट के हाथ में बिलाने के लिए झालिए